जूनियर इंजीनियर के लिए एक वैकेंसी आई है जिसमें डिप्लोमा और बीटेक वाले अप्लाई कर पाएंगे। फ्रेशर इसमें एलिजिबल है, कोई भी एक्सपीरियंस इसमें रिक्वायर्ड नहीं है। इसमें आप लोग को पे लेवल सिक्स की यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है जो जूनियर इंजीनियर की परमानेंट जॉब्स में मिलती है। पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ के पे लेवल सिक्स में आपको मिलने वाली है। इसमें अठारह से तीस के बीच में आपका एज होना चाहिए और डिप्लोमा बीटेक दोनों एलिजिबल हैं, इसमें यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले मैं किसी भी वैकेंसी को बताने से पहले उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही बताता हूं, ताकि जो लोग एलिजिबल नहीं होते हैं उनका टाइम वेस्ट नहीं होता है। तो आप लोग जरूर से अगर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। कोई भी वैकेंसी आती है सबसे पहले मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूँ, ताकि जो लोग एलिजिबल नहीं होते हैं वो लोग वीडियो को लाइक करके जाइए आप लोग, जिनसे मुझे मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट लाने के लिए। इसमें अभी जूनियर इंजीनियर सिविल और इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है, तो सिविल और इलेक्ट्रिकल वाले ही इसमें अप्लाई कर पाएंगे, एलिजिबल है। तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा और जो लोग एलिजिबल नहीं होते हैं वीडियो को लाइक करके जा सकते हैं। लेकिन चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि जूनियर इंजीनियर की कोई भी वैकेंसी मैं मिस नहीं करता हूं। जो भी जूनियर इंजीनियर की चाहे कोई भी ब्रांच की वैकेंसी आती है इस चैनल पर मैं जरूर से अपलोड करता हूं, तो आप लोग जरूर से सब्सक्राइब करके रखिए और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। Post graduate institute of medical education and research की तरफ से वैकेंसी आ रही है। चंडीगढ़ इसका लोकेशन रहने वाली है। रिक्रूटमेंट सेल आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे और एडवर्टाइजमेंट नंबर ये है और डेट देख सकते हैं दस नौ दो हज़ार बाईस के डेट में रिलीज़ की गई है। आज बारह नौ दो हज़ार बाईस है और कल के डेट से आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। तेरह नौ दो हज़ार बाईस से आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। लिंक इसका एक्टिवेट कर दिया जाएगा। ये इसका Official Website का लिंक है और लास्ट डेट जो है बारह दस दो हज़ार बाईस है, तो इस डेट तक जरूर से आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं, इसमें अभी इन्वाइट्स किया गया है online application from citizen of India, तो ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। इसमें यहाँ पर पोस्ट देख पाएंगे junior engineer civil and electrical group B का पोस्ट है। इसमें आपको डायरेक्ट रिक्रूटमेंट परमानेंट जॉब्स आपको इसमें मिलने वाली है। कोई भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की वैकेंसी नहीं है, परमानेंट जॉब्स की वैकेंसी है। आप लोग जरूर से इसमें ट्राई कर सकते हैं अगर आप लोग एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं तो। चलिए बात कर लेते हैं इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहने वाली है। तो जूनियर इंजीनियर सिविल की जो यहाँ पर पोस्ट है इसमें लेवल सिक्स की सैलरी मिलने वाली है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ। एज लिमिट जो है अठारह से तीस के बीच में आपका एज होना चाहिए और क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पर डिग्री यानी कि बीटेक वाले अप्लाई कर पाएंगे अगर सिविल से किए हैं तो। और में करके दिया गया है कि अगर आप लोग थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एक्सपीरियंस कहीं पर भी मेंशन नहीं है तो फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं बेहिचक, क्योंकि इसमें कहीं भी एक्सपीरियंस से रिलेटेड कोई क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। तो फ्रेशर कैंडिडेट के लिए ही वैकेंसी निकली है। उसके बाद दूसरा नंबर जो पोस्ट है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का है, जिसमें भी आपको लेवल सिक्स की सैलरी मिलने वाली है पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ आपका पे स्केल रहने वाली है। एज लिमिट इसमें भी अठारह से तीस है और क्वालिफिकेशन इसमें भी degree in respective branch of engineering, जो कि अगर बी बी टेक अगर आप लोग इलेक्ट्रिकल से कर रखे हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। और में करके दिया गया है कि अगर आप लोग थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं इलेक्ट्रिकल ब्रांच में तो अप्लाई कर पाएंगे, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। तो ये था इसका जो एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। अगर आप लोग इसको फुलफिल करते हैं तो ज़रूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट डिटेल्स की बात करते हैं। इसमें आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इन केस अगर आपका जो एज है वो 30 से ज़्यादा हो चुका है, उस केस में आपको अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से यहाँ पर आपको रिजर्वेशन रिलैक्सेशन मिल जाएगा एज में, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल पर जो रिजर्वेशन मिलता है वही सेम रिजर्वेशन आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा एस सी, एस टी और ओ बी सी कैटेगरी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। तो आप लोग अपना जो भी सर्टिफिकेट होता है सेंट्रल लेवल पर वो आप लोग अपना बना करके रख सकते हैं। तो इसमें डिटेल्स में इनसे रिलेटेड दिया गया है। चलिए अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो इसमें जिसका इस स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो भी कैंडिडेट इसमें सबमिट कर देंगे, सक्सेसफुली सबमिट कर देंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन, उन लोगों को सी बी टी एग्जाम्स के लिए बुलाया जाएगा। आपको इसमें नंबर ऑफ जो एम सी क्यू टाइप्स का आपका क्वेश्चंस आएगा, जिसमें 100 क्वेश्चंस रहेंगे, 100 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, 100 मार्क्स रहेगा और टोटल 100 मार्क्स पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको स्कोर करने होंगे, जो कि है जनरल और E W S category candidate के लिए 40% और ओ बी सी कैटेगरी कैंडिडेट के लिए 35%। यानी कि इससे कम अगर आप लोग स्कोर करोगे तो आप रिजेक्ट हो जाओगे पहले ही। आप इससे ज़्यादा मार्क स्कोर करोगे तो जितना ज़्यादा स्कोर करोगे उस अनुसार से आपका इसमें चांसेस ऑफ सिलेक्शन ज़्यादा रहेगा। इसमें आपका जो एग्जाम्स है वो ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे और इसमें आपको 0.25 का नेगेटिव मार्किंग देखने के लिए मिलेगा, जो कि है 1/4 का आपको इसमें नेगेटिव मार्किंग देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद आपको इसमें शॉर्टलिस्ट किया जाएगा कैंडिडेट को, जितने भी नंबर ऑफ इसमें वैकेंसी है उसका 3 गुना कैंडिडेट को यहाँ पर आपको बुलाया जाएगा। इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 3 गुना कैंडिडेट को इसमें स्क्रूटनी करेगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाएगा। जो भी आप लोग डिटेल्स भरे हो एप्लीकेशन फॉर्म में और जो आपका डॉक्यूमेंट अपलोड किए हो, दोनों में कितना मैच करता है, अगर सब कुछ सही मैच करता है तो वो लोग सेलेक्ट हो जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। जिसका कुछ मिसमैच होता है तो उनको रिजेक्ट भी किया जा सकता है। यहाँ पर स्क्रूटनी ऑफ एप्लीकेशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपका इसमें इंटरव्यू से रिलेटेड दिया गया है कि as the government of India has dispense with the holding of interview, so there will be no interview for this post and the candidate will be selected on the basis of merit in CBT only. तो जो भी आप सीबीटी एग्जाम में स्कोर करोगे उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होगी, कोई भी आपका इसमें इंटरव्यू नहीं होने वाली है। उसके बाद रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, जिसमें कि हो सकता है वेटिंग लिस्ट कैंडिडेट भी जारी किया जाए और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद इसमें अगर आप लोग सब कुछ क्वालिफाई कर लेते हो तब आपका इसमें जॉब मिलने वाली है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स से रिलेटेड दिया गया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको, आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वहाँ पर देने होंगे, सभी कुछ दिया गया है। अब बात करते हैं इसमें एग्जामिनेशन सेंटर की। तो इसका जो एग्जामिनेशन है कहाँ पर होने वाली है, तो इसका यहाँ पर लिस्ट दिया गया है, लिस्ट ऑफ सिटीज़। टोटल 14 ऐसे सिटीज़ हैं जहाँ पर आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा ये वाली। तो आप लोग इसको देख सकते हैं, ये आपका सिटी रहने वाली है, एग्जामिनेशन यहाँ पर आपका कंडक्ट करवाया जाएगा।
अब बात करते हैं इसमें एप्लीकेशन फ़ी की। तो एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बहुत ही हाई एप्लीकेशन फ़ी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी, जो कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट को इसमें पंद्रह सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर पे करने के लिए बोला गया है। और एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट को इसमें आठ सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी पे करने की ज़रूरत है। और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं उन लोगों को इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें जो वैकेंसी है बहुत कम है, जिसके कारण से इसमें एग्जामिनेशन अलग अलग सिटी में आपका कंडक्ट करवाया जा रहा है, जिसमें इसका टेंडर का जो पैसा है वो ज़्यादा हो गया होगा। इनके कारण से सभी जो कैंडिडेट हैं इन्हीं सबसे पैसा वसूला जाएगा एप्लीकेशन फ़ी फॉर्म के फ़ी के नाम पे, तो ताकि इनको घाटा ना लगे। तो आप लोग अपने अनुसार से इसको ट्राई कर सकते हैं। वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, क्योंकि मैं सभी वैकेंसी को बताता हूँ। आप लोग इसके लिए एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर इसमें इंटरेस्टेड नहीं होते हैं तो इसको आप लोग स्किप कर सकते हैं। किसी के लिए तो इंटरे इसमें एलिजिबल होगी, कोई तो इसमें इंटरेस्टेड होगा ही, क्योंकि इसमें जो वैकेंसी कम है जिसके कारण से सभी लोग इस फॉर्म को फिल नहीं करेंगे। तो कुछ लोग इसको इस फॉर्म को फिल करेंगे, जिनसे कि है आपका कंपटीशन उन लोगों के बीच कम रहेगा। तो आप लोग अपने अनुसार से ट्राई कर सकते हैं, इसमें अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी इसमें बहुत ज़्यादा है। इसके बाद मोड ऑफ पेमेंट की बात करें तो जो भी इसमें debit card, credit card, net banking के माध्यम से आप लोग इसको पे कर सकते हैं। तो जो सक्षम है इतना पैसा पे करने के लिए वही आप लोग इस फॉर्म को फिल कीजिए। जो सक्षम नहीं है वो ज़रूर से इसमें फिल करना ज़रूरी नहीं है, आप लोग इसको स्किप कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, जिस पर आप लोग तेरह नौ यानी कि कल से जा कर के इसको अप्लाई कर पाएंगे। अभी इसका लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया है, तो मैं आपको इसका Official Website ओपन करके दिखा देता हूँ, बता देता हूँ कि कैसे अप्लाई करना है। वहाँ पर आपको आ जाएगा लिंक कल, तो वहाँ से आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। इसमें आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको फॉर्म फिल करने होंगे। फोटोग्राफ जो आप लोग इसमें अपलोड कीजिएगा तो इस तरह से होने चाहिए, दोनों आपका कान नज़र आना चाहिए और आप लोग अपना नाम और नीचे में डेट यहाँ पर डाल दीजिएगा फोटोग्राफ पे। इस तरह का इसमें एग्जाम्पल दिया गया, आप लोग इसी तरह का फ़ोटो इसमें अपलोड कीजिएगा। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, इस लिंक पर क्लिक करके आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक में आपको Official Notification के नाम से मिलेगा, या आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल, एक मेरा टेलीग्राम चैनल है civil engineering jobs by KKSINDIAN, तो उस चैनल पर आप लोग जाइएगा तो वहाँ पर मैं ओनली सिविल से रिलेटेड जो भी पीडीएफ आती है जॉब्स नोटिफिकेशन की, कैसे उसको लिंक अप्लाई करने का लिंक भी मैं वहाँ पर डाल देता हूँ, लास्ट डेट के साथ डाल देता हूँ। तो आप लोग जरूर से civil engineering jobs by KKSINDIAN Telegram में सर्च कर लीजिएगा, या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके उस चैनल से ज़रूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट्स जो भी नोटिफिकेशन आती है मैं वहाँ पर डाल देता हूँ। देख सकते हैं ये इसका Official Website है, तो मैं इसी पेज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से। तो जैसे उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। तो यहाँ पर अभी ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो लिंक है एक्टिवेट नहीं किया गया, तो यहाँ पर आप लोग लिंक आ जाएगा, तो यहीं पर क्लिक करके आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। और जूनियर इंजीनियर की कोई वैकेंसी अगर आप लोग मिस नहीं करना चाहते हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके रख सकते हैं और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रख सकते हैं। सभी जगह आपको अपडेटेड अपडेट मिलती रहती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू।